देखो, जो nios के october नवंबर 2023 सेशन के स्टूडेंट्स है, जिनका result अभी हाल ही में आया है, अगर आप ऐसे स्टूडेंट्स हो जिसको Re-exam देना है अप्रैल मई 2024 सेशन में, तो फॉर्म आप लोग का ओपन हो चुका है आज से। आज से आप लोग अपना एग्जामिनेशन फॉर्म को भर सकते हो। और इससे पहले मैंने वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको लास्ट डेट वगैरह बताया हूँ और लेट फीस कब से लगेगा ये भी मैंने आपको बताया हूँ, तो वो वीडियो को आप लोग देख लेना। और एग्जामिनेशन फॉर्म को कैसे फिल करना है, फ़ीस कितना लगेगा, पेमेंट आपको कैसे करना है, चलो ये सब सारी चीज़ें समझ लो। तो एग्जामिनेशन फॉर्म को फिल करने के लिए सिंपली आपको क्या करना होगा, इस वेबसाइट पे आना होगा और इसका लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ। सिंपली आपको उस पर क्लिक करके इस वेबसाइट पे आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद आपको लॉगिन करना होगा और लॉगिन करने के लिए आप यूज़र नेम और पासवर्ड का यूज कर सकते हो। और अगर ये याद नहीं है तो लॉगिन बाय रेफरेंस नंबर और एनरोलमेंट नंबर, इस पर आप क्लिक करके जो आप लोग का रोल नंबर है उससे आप लोग यहाँ पे लॉगिन कर सकते हो। और अगर आपको रेफरेंस नंबर याद है तो उससे भी आप लोग यहाँ पे लॉगिन कर सकते हो। ठीक है, सिंपली आपको दोनों में से कोई एक डालना है और अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डालना है, सिलेक्ट करना है। ये इस पर क्लिक करोगे ये बॉक्स खुल जाएगा, इसमें से सिलेक्ट कर लेना और उसके बाद आपको सिंपली लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। अब देखो यहाँ पर आप लोग को पब्लिक एग्ज़ाम के नाम से बॉक्स मिल रहा होगा। ठीक है, यहाँ पे आप देखोगे तो पब्लिक एग्ज़ाम के नाम से आपको एक बॉक्स मिलेगा। इसमें आप लोग को एक लिंक मिलेगा, पे पब्लिक एग्ज़ाम फ़ीस अप्रैल मई 2024। आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखोगे कि आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। अब देखो यहाँ पे जो है ना आपका डाटा पूरा ले लिया है इसने और यहाँ पर आप लोग के पास जितने भी सब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट भी यहाँ पे शो कर दिया है। ठीक है, जितने भी सब्जेक्ट अभी october नवंबर 2023 सेशन में देकर आए हो और उसका स्टेटस क्या है वो भी यहाँ पे कॉलम में शो कर रहा है कि आप पास हो कि फेल हो, वो भी आप लोग को यहाँ पे शो कर रहा है। तो जिस भी सब्जेक्ट का आपको दोबारा से एग्ज़ाम देना है अप्रैल मई 2024 सेशन में, वो सब्जेक्ट यहाँ से सिलेक्ट कर लोगे। जैसे कि सपोज करो हमें जो है फिजिकल एजुकेशन के दोबारा से देने हैं और हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं इंग्लिश का, इसमें हमें कम मार्क्स मिला है, हम दोबारा से देना चाहते हैं। सबमिट पर हम क्लिक करेंगे। ठीक है, सबमिट पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप लोग की फ़ीस ये बता देंगे। ठीक है, यहाँ पे फ़ीस आप लोग को देखने को मिल जाएगा। पेमेंट करने के लिए आपको क्या करना है कि पेमेंट गेटवे में आके आपको कोई भी एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कि बी ओ आई हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद मेक पेमेंट पर हम क्लिक करेंगे। मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे और ये आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। अब देखो पेमेंट करने के लिए ना आप लोग डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड का यूज कर सकते हो। यूपीआई में सारे आ जाते हैं आपके, गूगल पे, भीम पे, भारत पे, पेटीएम सारे आ जाते हैं इसमें। क्यूआर कोड से भी कर सकते हो स्कैन करके, नेट बैंकिंग है। और अगर आप वॉलेट वगैरह यूज करते हो तो उससे भी कर सकते हो। ठीक है, सिंपली आपको कोई एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कि यूपीआई हम यहाँ से सिलेक्ट कर रहे हैं, यूपीआई आईडी डालेंगे और यहाँ पर यूपीआई डालने के बाद वेरीफाई करेंगे और पेमेंट कर देंगे। देखो पेमेंट करते समय ध्यान रखना कि पेमेंट करते समय आपको ना तो बैक जाना है ना ही रिफ़्रेश करना है जब तक आप लोग का पेमेंट नहीं हो जाता है। ठीक है, पेमेंट हो जाएगा उसके बाद आप लोग वेट करना, आप लोग को सक्सेसफुल का यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा और उसके बाद जो है आप लोग एग्जामिनेशन फ़ीस को पे कर दोगे, ऐसा आप लोग को आ जाएगा, ठीक है। और इसको चेक कैसे कर सकते हो कि आपने एग्जामिनेशन फ़ीस जो भरा है वो आप लोग का भरा गया है कि नहीं गया है, वो समझ लो यहाँ पे। तो पेमेंट रिसिप्ट के लिए ना आपको क्या करना है, यहाँ पर आप लोग को एक बॉक्स मिलेगा पेमेंट स्टेटस का। आपको क्या करना है, पेमेंट हिस्ट्री में आना है और यहाँ पे आपने सबसे लास्ट वाला पेमेंट देखना है कि आपका हुआ है कि नहीं हुआ है। ये देखो हमारा हो रखा है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ से अपना पेमेंट चेक कर सकते हो कि जो आपने एग्जामिनेशन फ़ीस भरा है वो भरा गया है कि नहीं गया है। अब देखो यहाँ पे जो है आप लोग की जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होनी है, जैसे कि हमने ज्योग्राफी का भी अप्लाई किया है तो हमारा देखो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम भी होगा, लेकिन अगर हमने प्रैक्टिकल एग्ज़ाम पहले से दे रखा है, हमें मार्क्स मिला हुआ है, तो हमें दोबारा से प्रैक्टिकल एग्ज़ाम देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगर हमने नहीं दिया है तो तो हमें देना ही पड़ेगा, ठीक है, वहाँ पे हम देंगे ही। अगर हमने नहीं दिया है तो उस केस में हम चाहे तो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम को नहीं दे सकते, इस चीज़ को ध्यान देना। अब आप लोग की जो डेट शीट है, हॉल टिकट है, उसके बारे में समझ लो। तो देखो डेट शीट जो है अक्टूबर नवंबर वालों के जब आएंगे, ठीक है, एक मार्च के आसपास आने वाला है, उसी समय आप लोग की भी आएगी। और एक ही डेट शीट आएगी जो अक्टूबर नवंबर दो हज़ार तेईस सेशन के स्टूडेंट्स के लिए होंगी, वही डेट शीट जो है आप लोग भी फॉलो करोगे, चाहे वो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम का हो, चाहे आप लोग का वो पब्लिक एग्ज़ाम का हो, यानी कि थ्योरी एग्ज़ाम का हो, ठीक है। तो डेट शीट आप लोग की कब आएगी, एक मार्च के आसपास आप लोग की फाइनल डेट शीट आने वाली है थ्योरी एग्ज़ाम की। प्रैक्टिकल की भी आप लोग को इसी के आसपास मिल जाएगी, ठीक है, फरवरी के एंड में आप लोग को देखने को मिलेगा। हॉल टिकट की बात करोगे तो हॉल टिकट जो है ना आप लोग का एग्ज़ाम से चार से पाँच दिन पहले आएगा, ठीक है। अब वो आप लोग के डेट शीट जब डिक्लेयर होगी ना तब आपको पता चलेगा कि आप लोग का एग्ज़ाम कब है, ठीक है। फ़िलहाल देखो आप लोग को सारी चीज़ें यहाँ पे प्रोवाइड करी जाएगी, चैनल से जुड़े रहना। और इस चीज़ को ध्यान देना कि जो अप्रैल मई दो हज़ार चौबीस सेशन के स्टूडेंट्स के लिए गाइडलाइंस है, ठीक है, जो उनके लिए डेट शीट आएगी, जो उनके लिए कुछ भी नोटिफिकेशंस वगैरह आएगी, वो सारी चीज़ें आप लोग पे भी अप्लाई होगा, ठीक है। उन चीज़ों को आप लोग भी फॉलो करोगे। तो अक्टूबर नवंबर दो हज़ार तेईस सेशन के जो स्टूडेंट्स हैं, जो एग्ज़ाम अभी देने वाले हैं, एग्जामिनेशन फ़ीस आपने पे नहीं की हो तो कर लेना इस वीडियो को देखकर। एग्जामिनेशन जो आप लोग के होने वाले हैं ना, सेम जो अप्रैल मई दो हज़ार चौबीस सेशन के होने वाले हैं उसी के तरीके से होगा, तौर तरीके से होगा। कहने का मतलब ये है उनके लिए कोई नोटिफिकेशन आएगा तो इफेक्ट आप लोग को भी पड़ेगा। उनके लिए जो डेट शीट आएगी वही चीज़ आप लोग के लिए होगा। उनके लिए जैसे हॉल टिकट आएगा वैसे ही आप लोग के लिए आएगा। शर्त यह है, अगर आपने देखो पहले प्रैक्टिकल एग्जाम दे रखे हो तो दोबारा से प्रैक्टिकल एग्जाम नहीं देना। अगर आपने पहले टी एम ए दे रखे हो तो दोबारा से टी एम ए नहीं देना है, ठीक है। ध्यान देना इस चीज़ को, दोबारा से कोई चीज़ नहीं देना है। इस चीज़ की आपके पास है वो दोबारा से जो आपने दे रखे हो ना पहले, वही मार्क्स आप लोग का ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो कुछ क्वेश्चन है तो आप लोग पूछ सकते हो, बाकी मिलेंगे अगले वीडियो में।